नई कार खरीदते समय ग्राहक सबसे पहले देखता है कि वो कितनी सेफ है और यही वजह है कि सेफ्टी के लिए NCAP रेटिंग काफी मायने रखती है। ताजा NCAP रेटिंग्स में देश की कई पॉपुलर कारों को खराब रेटिंग मिली है। आज हम जानेंगे उन्हीं कारों के बारे में जो काफी पॉपुलर होने के बावजूद सेफ्टी में पीछे हैं। साथ ही आपको बताएंगे सेफ्टी में कम रेटिंग वाली कारों में किन खास बातों का ध्यान रखना है। पहले ये रिपोर्ट देखिए, उसके बाद खास मेहमान के साथ करेंगे इस पूरे मुद्दे पर विस्तार से चर्चा।
कार को सेफ्टी रेटिंग देने वाली ग्लोबल कंपनी NCAP ने होंडा, किया मोटर्स और महिंद्रा एंड महिंद्रा की कुछ कारों पर सेफ्टी रेटिंग जारी की है। इस लिस्ट में Honda Amaze, Mahindra Bolero Neo और किया कैरेंस शामिल हैं। अगर आपके पास भी ये कार है तो ये जानना जरूरी है कि सुरक्षा लिहाज से ये कितनी उचित है। बता दें कि ज्यादातर कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां ग्राहकों की सुरक्षा के लिहाज से दो या चार एयरबैग्स देती हैं, लेकिन इसके बाद भी कार को global NCAP से सेफ्टी रेटिंग नहीं मिल रही है। Honda Amaze कार में कंपनी की ओर से दो एयरबैग्स दिए जाते हैं, लेकिन इसके बाद भी कार को सेफ्टी रेटिंग में बहुत अच्छे स्टार नहीं मिले हैं। Global NCAP की लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक Honda Amaze को एडल्ट ऑक्यूपेंट सेफ्टी में दो स्टार मिले हैं, जबकि चाइल्ड ऑक्यूपेंट सेफ्टी में एक भी स्टार नहीं मिला है। Global NCAP की लेटेस्ट रिपोर्ट के बाद Honda Amaze का बयान सामने आया है। कंपनी ने कहा है कि Honda Amaze को साल 2019 में हुई टेस्टिंग के दौरान फोर स्टार मिले थे। लेटेस्ट रेटिंग नए प्रोटोकॉल के हिसाब से है, जिसकी वजह से टू स्टार रेटिंग मिली है। कंपनी ने बताया कि अमेज में मुख्य तौर पर इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल और साइड कर्टन एयरबैग्स की रिक्वायरमेंट की वजह से रेटिंग कम मिली है। महिंद्रा की bolero में दो एयरबैग्स के बाद भी कार को ज्यादा सेफ्टी स्टार नहीं मिले हैं। एडल्ट और चाइल्ड ऑक्यूपेंट सेफ्टी में कार को एक एक सेफ्टी स्टार रेटिंग मिली है। किया इंडिया की कैरेंस भी सेफ्टी के लिहाज से उम्मीदों पर खरी नहीं उतरी है। कार में स्टैंडर्ड फीचर के तौर पर छह एयरबैग्स मिलते हैं। Global NCAP के पहले प्रोटोकॉल के तहत जब कार को टेस्ट किया गया तो एडल्ट और चाइल्ड ऑक्यूपेंट सेफ्टी में कार को जीरो स्टार ही मिले थे। इसके बाद कंपनी ने कार को दोबारा रिव्यू किया और कुछ सेफ्टी फीचर्स जोड़े। Global NCAP की लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक किया कैरेंस को नए प्रोटोकॉल के तहत एडल्ट ऑक्यूपेंट प्रोटेक्शन में तीन और चाइल्ड में चार स्टार मिले हैं। ग्लोबल कंपनी NCAP की इस लिस्ट में सबसे सेफ कारों का भी जिक्र है। इस रिपोर्ट की टॉप फाइव लिस्ट में कुल आठ मॉडल शामिल हैं। इसमें तीन तीन कारों ने एक जैसे स्कोर हासिल किए हैं। इस वजह से पहले, तीसरे और चौथे पोजीशन पर दो दो कारों को जगह मिली। इन सभी कारों को Global NCAP ने फाइव स्टार रेटिंग दी है। इन कारों में पहले नाम टाटा सफारी और हैरियस का है। इसे NCAP ने 33 पॉइंट के साथ फाइव स्टार रेटिंग दी है। दूसरे नंबर पर टाटा नेक्सन का नाम है।
जिसे बत्तीस दशमलव दो दो पॉइंट के साथ फाइव स्टार रेटिंग मिली है। तीसरे नंबर पर फॉक्सवैगन वर्टूस और स्कोडा स्लाविया का नाम है। इसे उनतीस दशमलव सात एक पॉइंट के साथ पाँच स्टार रेटिंग दी गई है। चौथे नंबर पर फॉक्सवैगन टाइगून और स्कोडा कुशाक का नाम है। इसे उनतीस दशमलव छह चार पॉइंट के साथ पाँच स्टार रेटिंग मिली है। पाँचवें नंबर पर महिंद्रा स्कॉर्पियो एन को NCAP ने उनतीस दशमलव दो पाँच पॉइंट के साथ पाँच स्टार रेटिंग मिली है। कार को सेफ्टी रेटिंग देने वाली ग्लोबल कंपनी NCAP की रिपोर्ट देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि कौन सी कार कितनी सेफ है और कौन सी पॉपुलर कार सेफ्टी के लिहाज से सही नहीं है। ऐसे में कार लेने से पहले सेफ्टी का ध्यान जरूर रखें। Bureau report, Zee Media.
मेरे साथ इस वक्त देश के जाने माने ऑटो एक्सपर्ट टूटू धवन साहब जुड़ चुके हैं। धवन सर, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है। आ, सर, ये सेफ्टी अभी भी, क्योंकि मैं इसलिए कह रहा हूँ, ये पहला सवाल मेरा डायरेक्टली इसलिए सेफ्टी से जुड़ा हुआ है क्योंकि हम देख रहे हैं जिन कार्स को सेफ्टी में ज़्यादा रेटिंग्स नहीं मिली हैं वो काफ़ी पॉपुलर हैं, ख़ासतौर से अफोर्डेबल सेगमेंट्स में। तो क्या अभी भी देश में सर वो माहौल नहीं बन पाया कि जिसमें हम बजट के ऊपर सेफ्टी को तरजीह दें?
देखिए सर, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे जो कंज्यूमर्स हैं उनको सेफ्टी से ज़्यादा लगाव नहीं है, रादर देन मनी सेविंग से कि कौन सी गाड़ी सस्ती मिल जाएगी वो उनको ज़्यादा, क्योंकि आपने शायद देखा ही होगा कि हमारे यहाँ पे अभी तक कोई ऐसा रिवाज नहीं आया जो कि हम जितने पैसेंजर्स गाड़ी के अंदर बैठे हों वो सब सीट बेल्ट लगा के बैठे हों। और आपको ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि जो एयर बैग्स हैं और सेफ्टी की बात बातें करते हैं वो तभी डिप्लॉय होंगे जब तक सारी सीट बेल्ट लगी होंगी, वो तब डिप्लॉय होंगे और तब आप सेफ रह सकते हैं। शायद आपको पता ही है, पिछले दो साल डेढ़ साल पहले साइरस मिस्त्री साहब की एक्सीडेंट के अंदर मौत हो गई थी। वो इस करके हुई थी क्योंकि उन्होंने पीछे की सीट बेल्ट नहीं लगाई थी, हालांकि गाड़ी फाइव स्टार रेटिंग की मर्सिडीज़ बेंज थी और अगले दो जो पैसेंजर और ड्राइवर थे वो दोनों सेफ थे क्योंकि उन्होंने सीट बेल्ट लगा रखी थी। अब बात बात कर रहे हैं हम फाइव स्टार रेटिंग की। येस, हमारे यहाँ फाइव स्टार रेटिंग ज़रूर कुछ गाड़ियों को मिली है, बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमारे पास discipline of wearing seat belts वो अभी तक कामयाब नहीं हुआ।
बट सर, अब जैसे mahindra bolero neo को एक स्टार दिया गया है, हालांकि कंपनी ने इसको पूरी तरह से खारिज किया है। कंपनी कह रही है कि साहब ये तो बिल्कुल ट्रस्टेड गाड़ी है, हमारी लोगों के विश्वास पर खरी उतरी हुई गाड़ी है, रोबस्ट बिल्ट है इसकी, हाईली डिपेंडेबल है।
शानदार इसकी कैपेबिलिटी है अलग अलग यूसेज कंडीशन को हैंडल करने के लिए। तो क्या जो global NCAP है, क्या वाकई में उनके जो मानक हैं और भारत में जो रोड कंडीशंस हैं उनमें कोई अंतर आपको नजर आता है सर?
देखिए साहब, ये तो जो कह रहे हैं bolero की जो उनको NCAP की कम रेटिंग मिली है, टू स्टार मिले हैं, आपको शायद असलियत शायद नहीं देखी होगी या नहीं पता होगी।
हम्म हम्म
राजस्थान के अंदर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट 90 परसेंट जो कमर्शियल व्हीकल्स हैं वो सारी महिंद्रा की हैं और बोलेरोज हैं, और उसके ऊपर सिर्फ पाँच छः लोग नहीं होते, कम से कम पंद्रह बीस या कम से कम और ज़्यादा भी होते हैं।
हम्म
तो आप सेफ्टी की तो बात ही उसमें छोड़ दीजिए, क्योंकि सेफ्टी का तो कोई मतलब ही नहीं है।
हम्म
बाकी यस, कंपनी की तरफ से दावे तो ज़रूर होते हैं कि हमारी गाड़ी सेफ है, but that does not mean कि वो सेफ्टी टेस्ट पास करें या ना करें। जो एक्चुअल सेफ्टी टेस्ट पास कर देते हैं उनको फाइव स्टार रेटिंग या थ्री स्टार या फोर स्टार रेटिंग मिलती है। आप क्लेम करते रहिए कि जी हमारी गाड़ी बहुत मजबूत है, बहुत टफ है, बहुत आ, कामयाब है, उससे आपको फाइव स्टार रेटिंग या थ्री स्टार रेटिंग नहीं मिल सकती।
बट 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 सर, ये ये जो पूरा अब खैर हमारा भारत रेटिंग सिस्टम भी बन रहा है, डेवलप हो रहा है, आ, लेकिन ये NCAP के बारे में कहा जाता है कि कम से कम ये एक डिसीजन, इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में मदद करते हैं। आ, कई बार कंपनीज कहती हैं कि साहब जो global NCAP है उसकी वो आ, जो इंडियन रोड कंडीशंस के हिसाब से वो हमें अच्छे से रेट नहीं करते या अनरियलिस्टिक उनकी रेटिंग होती है। लेकिन महिंद्रा के ही मामले में महिंद्रा स्कॉर्पियो एन है, 2016 में महिंद्रा स्कॉर्पियो को जीरो रेटिंग मिली थी, लेकिन इस बार उसे फाइव स्टार रेटिंग मिली है। तो टाटा नेक्सॉन है, उसको भी इस बार फाइव रेटिंग मिली है, टाटा हैरियर को भी मिली। कुल मिला के कहने का मतलब है कि रेटिंग्स वो भी वैरी करते हैं अगर आप तब्दीलियां कर रहे हैं सेफ्टी के हिसाब से। आ, तो क्या आपको बहुत इररिलेवेंट लगता है सर ये सब्जेक्ट की global NCAP में आपकी क्रैश टेस्ट रेटिंग क्या है या क्या नहीं?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। I think this is a very logical thing कि global NCAP रेटिंग हो या हमारे यहाँ इंडिया के अंदर जो टेस्टिंग ग्राउंड बन चुकी है इंदौर के पास, वहाँ पे हमको रेटिंग मिले। स्टैंडर्ड सारे सिमिलर हैं, ये आप नहीं कह सकते कि फॉरेन स्टैंडर्ड ज़्यादा ऊंचे हैं और हमारे इंडिया के स्टैंडर्ड कम हैं। बाकी यस, जो जैसे जैसे सेफ्टी की तवज्जो की जाती है, गवर्नमेंट की तरफ से भी इंस्ट्रक्शंस आती हैं, वैसे वैसे मैन्युफैक्चरर भी अपनी गाड़ियाँ सेफ करते जा रहे हैं। जैसे आपने कहा कि 2016 के अंदर स्कॉर्पियो को ज़ीरो स्टार रेटिंग थी और इस टाइम पे फाइव स्टार रेटिंग, तो ऑब्वियसली कंपनी ने काम किया है और कंपनी ने देख make it they have made sure कि उनकी गाड़ी have become stronger and safer. तो ये ऐसी बात नहीं है। बाकी यहाँ हिंदुस्तान के अंदर ऐसा कोई रिवाज नहीं था पहले कि कोई फाइव स्टार रेटिंग देखे या थ्री स्टार रेटिंग देखे। ये अब धीरे धीरे जैसे जैसे सेफ्टी सेफ्टी के ऊपर तवज्जो दी जा रही है, वैसे वैसे मैन्युफैक्चरर्स भी अपने अपने they are trying to put their house in order.
Absolutely sir, और हमने पूरा हिंदुस्तान में ऑटो की वो पूरी जर्नी देखी है, जब मारुति 800 से लेकर जब वो एक छोटी सी कार आई थी और उसने इंडियन हाउस होल्ड, भारत के परिवारों की पूरी कहानी ही बदल दी थी। आ, सेफ्टी के कंसर्न्स उस समय भी थे, लेकिन ऑप्शन लोगों के पास उतने नहीं थे। आज सर लोगों के पास पैसा भी है, लोगों के पास आ, ब, काम करने के एवेन्यूज भी हैं। आपको लगता है ऐसा जो टिपिकल इंडियन माइंडसेट है अभी, वो क्या है? वो अब सोच रहा है सेफ्टी के बारे में या वो अभी भी अफोर्डेबिलिटी ही देख रहा है सर?
देखिए, मेजॉरिटी तो देखा जाए तो वो अफोर्डेबिलिटी ही देखते हैं।
ओके।
एंड मेजॉरिटी ये भी देखते हैं कि हम तो हाईवे पे जाते ही नहीं, हम तो टाउन में हैं, हम सिर्फ ऑफिस जाते हैं और वापस आते हैं, तो हमको क्या ज़रूरत है सेफ्टी की। यस, जो लोग क्रॉस कंट्री जाते हैं, they are doing lot of highway travelling, उनके लिए it it should be a must. Actually government की तरफ से भी थोड़ी सी सख्ती होनी चाहिए, जिसके अंदर देखा जाए कि जो हाईवेज़ के ऊपर गाड़ियाँ हैं, are they safe, उनके टायर नए हैं या घिसे हुए हैं या पुराने हैं। You know, sometimes you can have new tyres but shelf life उसकी आठ से दस साल है, तो they that means those tyre have already lived their life. तो ज़रूरी नहीं है कि आप ट्रेड देख के उसकी सेफ्टी देखें। ऐसा ही गाड़ियों के अंदर है, जब आप हाईवेज़ के ऊपर जाते हैं, जो आपने हाईवेज़ के 120 किलोमीटर की एवरेज स्पीड दे रखी है, तो ऑब्वियसली कहीं कहीं लोग 150 पे भी चले जाते हैं, and they have to make sure that their car is safe and the people inside जो बैठे हैं सीट बेल्ट लगा के बैठे हैं, गॉड फॉरबिड कोई ऐसा हादसा हो जाए तो एटलीस्ट गाड़ी भस्म हो जाएगी पर लोग तो बच जाएंगे।
एंड सर हमने वो दौर भी देखा जब मारुति जैसी कंपनी की तरफ से स्टेटमेंट आया था कि साहब आप आप बहुत ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स मत लगाइए, अफोर्डेबिलिटी पे असर पड़ेगा, लोग कार खरीदेंगे नहीं तो अफोर्डेबल सेगमेंट जो है उसमें लोगों को कार मिल नहीं पाएगी क्योंकि हमको फिर रेट्स बढ़ाने पड़ेंगे। आपको लगता है सर कि भारत में कंपनीज भी वो उतनी मैच्योर हो रही हैं कि हाईवे कल्चर जैसे जैसे आ रहा है, लोग जैसे जैसे सेफ्टी को ध्यान में रख रहे हैं, कम से कम आप भी अपनी एंट्री लेवल कार्स में सेफ्टी स्टैंडर्ड्स इंटैक्ट रखिए और ये एक कंज्यूमर के ऊपर छोड़ दीजिए कि उसको लेना है कि नहीं लेना है, बट आप सेफ्टी फीचर से लेस रखिए कार को। ये कंपनीज को समझ में आ रहा है सर?
देखिए, कंपनी तो एक बिजनेसमैन है, let me be honest with you. उनको आप जितना मीठा मांगेंगे वो डाल देंगे, you have to bear the cost. अब शायद आपको पता नहीं है, जब मारुति आई थी यहाँ पे हिंदुस्तान में 1983-84 के अंदर, तो उसके अंदर तो आउटसाइड रियर व्यू मिरर भी नहीं थे और सीट बेल्ट भी नहीं थी। धीरे धीरे एक कल्चर आना शुरू हुआ जिसके अंदर आउटसाइड रियर व्यू मिरर लगने शुरू हुए, सीट बेल्ट लगनी शुरू हुई और उसके बाद अब रिट्रैक्टेबल सीट बेल्ट लगनी शुरू हो गई हैं। अब जो लेटेस्ट आ गया है उसके अंदर आपको आ, उसकी अलर्ट होने की लाइट भी मिलेगी, सायरन भी मिलेगा। तो ये सब चीज़ें धीरे धीरे टेक्नोलॉजी के साथ बढ़ती जा रही हैं और मैन्युफैक्चरर्स भी काम अपना करते जा रहे हैं। But let me tell you that कि वो जो चीज़ें भी लगा रहे हैं वो फ्री नहीं लगा रहे, they are all costing money and everybody जो ख़रीदने वाले हैं वो भी आप उतना ही दाम देना पड़ता है उनको if they want safety.
All right sir, हमने अपने दर्शकों से आज का सवाल पूछा था, थोड़ी देर में हम वो पोल भी लेकर आ रहे हैं और साथ ही साथ बहुत शानदार रिएक्शंस भी आए हैं, वो भी लेकर आ रहे हैं। लेकिन उससे पहले एक क्विक क्वेश्चन सर, जो इस समय मौजूदा स्थिति में सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है वो ये कि अगर अभी भी माइंडसेट अफोर्डेबिलिटी वाला है, और जो स्वाभाविक है भी, हम उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, स्वाभाविक रूप से हमारे एस्पिरेशंस पहले, लेकिन अगर किसी कारण से मैं अफोर्डेबल सेगमेंट में कार ले रहा हूं और उसकी रेटिंग ठीक नहीं है तो मुझे किन किन बातों का ध्यान रखना है सर आ, कि रेटिंग खराब है, अफोर्डेबल है, मैंने कार ले ली, बट मेरे को क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है सर?
सबसे पहले तो ये ध्यान में रखना है कि खैर वैसे देखा जाए तो गवर्नमेंट रूलिंग की तरफ से ये बेसिक सेफ्टी तो सब कुछ वो लगा के दे रहे हैं, जिसके अंदर आपको एबीएस मिलेगा, एयर बैग्स मिलेंगे, that is mandatory now, so आप वो you can not avoid that. और आपकी तरफ से as a consumer you must use seat belts. तीसरी बात यह है कि जो आप क्रॉस कंट्री जा रहे हैं तो try and not take a car which has does not have a safety rating. आप बाहर हाईवेज के ऊपर जा रहे हैं तो ट्राई आप बेशक टैक्सी ले लीजिए, आप टैक्सी भी देखेंगे तो वो उसमें भी फाइव स्टार रेटिंग होनी चाहिए जो आप ले रहे हैं। So there is always a chance which one should not take. ऐसे जो एक्सीडेंट जो होते हैं वो कोई कह के नहीं होते, इसी वक्त भी एक्सीडेंट हो जाते हैं। अभी हाल के अंदर ही एक्सप्रेसवे के ऊपर एक पूरी की पूरी फैमिली ख़त्म हो गई, शादी पे जा रहे थे, वापस आ रहे थे एंड द कार के टायर फट गया और <clears throat> गाड़ी पलट के दूसरी लेन में चली गई एंड एवरीबडी डाइड। सो Accidents is, is something which does not have any forecast. So from your own point of view, you must have a safe vehicle and to keep that safety going, आपको सीट बेल्ट ज़रूर लगानी चाहिए।
वन क्विक क्वेश्चन सर, हमारा जो सिस्टम है uh, भारत में, जो सरकारी तंत्र है, uh, कई बार ये सवाल उठते हैं जब एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, बड़े भयावह, बड़े दुखद अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट्स जब जब होते हैं सर, वैसे तो हर एक्सीडेंट अनफॉर्चुनेट ही होता है, लेकिन कुछ एक्सीडेंट्स के बाद ये सवाल उठने लगता है कि ये गाड़ी तो फिटनेस में पास ही नहीं थी, इस गाड़ी का फिटनेस सर्टिफिकेट कैसे मिला, ये गाड़ी रोड पर चल कैसे रही थी, इसको चलने दिया कैसे जा रहा था। अनफॉर्चुनेटली इस तरह के इंसिडेंसेस सर बहुत सारे हैं, मतलब ये छोटे मोटे नंबर्स में नहीं है, जिसमें ऐसा लगता है कि अनफिट गाड़ी सड़कों पर दौड़ रही थी और सिस्टम आंखें मूंदे हुए था। तो वो सिस्टम भी हमारा सेंसिटाइज हुआ है सर या नहीं हुआ है?
जी नहीं, अभी तक नहीं हुआ। ये सिस्टम जो सेंसिटाइज हुआ है ये सिर्फ मेट्रोज के अंदर तक। आप बाहर चले जाइए मेट्रो से, अभी भी उतनी ही नालायकी होती है जितनी पहले होती थी। अभी भी कोई फिटनेस नहीं होती, कोई टैक्सेस नहीं है अप टू डेट, कोई इंश्योरेंस नहीं है, मैनी थिंग्स। एंड समटाइम्स तो सीट बेल्ट्स भी गाड़ियों में नहीं लगी होती, और जिन्होंने लगाई भी हुई हैं वो पहनते नहीं हैं। वो सीट बेल्ट के अलार्म को बंद करने के लिए क्लिप को फंसा के और अपने पीठ के पीछे लगा देते हैं। So all these things have to have some personal knowledge और personal involvement in a car, जिसके साथ आप अपने आप को भी सेफ रखें और औरों को भी सेफ रखें।
ऑन दैट नोट अब वक्त हो चला है आज के हमारे पोल का। हमने अपने दर्शकों से एक सवाल पूछा था और वो सवाल ये था कि आप कार लेते वक्त किस चीज का ध्यान रखते हैं। पहला ऑप्शन सेफ्टी का या दूसरा ऑप्शन है बजट का। सेफ्टी ज्यादा प्रेफर कर रही है भारतीय जनता हमारे पोल्स के मुताबिक, और ये बहुत अच्छी बात है, हमें देखकर ये अच्छा लगा। आई एम श्योर ये आ, सेफ्टी फर्स्ट का जो नारा है ये हर किसी को अपनाना चाहिए अगर आप कोई कार लेने की सोच रहे हैं। हालांकि चौंतीस प्रतिशत लोग आ, ऐसे भी हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि हर तीसरा आ, आ, व्यक्ति ऐसा भी है जो कह रहा है कि नहीं साहब हमें तो थोड़ा बजट ही देखना पड़ता है, बट ज़्यादातर लोग सेफ्टी को प्रेफर कर रहे हैं। अब कमेंट देख लेते हैं किन किन लोगों के कमेंट्स आए हैं और क्या क्या लोगों ने रिएक्शंस दिए हैं इस सवाल के जवाब में। तो पहला सवाल है गनू जी का रिएक्शन जो है <laughs> वो कह रहे हैं वाइफ की चॉइस। <laughs> फनी रिएक्शन, बट ये एक्चुअल में ये होता है कि पत्नी को जो पसंद आई गाड़ी या पति को जो पसंद आई या घर के किसी इंपॉर्टेंट शख्स की, तो उसी के हिसाब से दिया जाता है। इसके बाद निश्चय वर्मा जी का है ninety percent Indian even me budget, और बड़ा इन्होंने ईमानदार सा जवाब दिया कि भैया बजट देखते हैं हम तो, और ये जैसा सर भी अभी बता रहे थे कि अभी ये माइंडसेट अभी गया नहीं है। आ, इसके अलावा एक और हमारे पास हैंडल है जो कह रहे हैं कि first safety, second colour, third space, fourth comfort. तो ये इनका है, काफ़ी अच्छा इन्होंने अपना तरीका बनाया हुआ है। और इसके अलावा भी हमारे पास है, हाँ, और B D I D B D, ये कुछ <laughs> मैं इसको I am so sorry अगर मैं अच्छे से इसको प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इनका जो जवाब है हमारे पास वो है कि रिलेटिव्स के पास कौन सी कार है उससे अच्छी लेनी है बस। <laughs> तो काफ़ी फनी रिएक्शंस हैं, बट इसमें एक इंडियन रियलिटी भी है और इन रिएक्शंस के साथ साथ हमारे जो पोल्स के रिजल्ट हैं वो भी हमने आपको दिखाए। अच्छा लगा हमें ये जानकर कि सेफ्टी को लोग प्रेफर कर रहे हैं, लेकिन हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा सेफ्टीज़ को आप प्रेफर करें और रेटिंग्स पर भी गंभीरता से ध्यान दें companies. Thank you so much Tutu sir, हमेशा की तरह वक्त निकाला आपने, बहुत सारे सवालों का जवाब दिया। Thank you so much sir.